हॅलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RR cooking Hindi चैनल पे। तो आज बनाएंगे साबूदाना बिबड़े पापड़। ये पापड बनाने में बहुत ही आसान है, हर कोई इसे आसानी से बना लेगा। और दूसरी बात ये कि जितना ये आसान है उतना खाने में तो स्वादिष्ट है ही। और इसके साथ एक खासियत ये है कि अगर आप उपवास में ऑयली खाना पसंद नहीं करते हैं तो बिल्कुल ये पापड भून कर खा सकते हैं। तो सिर्फ यहाँ पूरा वीडियो देखना है, पूरी रेसिपी समझ लेनी है और रेसिपी अच्छी लगे तो बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में आप ज़रूर बताएं कि आपको ये पापड कैसा लगा। तो साबूदाना बिबड़े पापड़ बनाने के लिए हमने बड़ी सी परात ली है जिसमें एक किलो साबूदाना मैंने डाल दिया है और ये साबूदाना पहले तो अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम भिगोएंगे तो पानी अच्छे से डालें जैसे कि पूरा साबूदाना अच्छे से डीप हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ आपके पास कितना वक्त है ये यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि पाँच घंटे कम से कम या फिर ओवरनाइट इसे आप भिगा सकते हैं, आसानी से ये भीग जाता है। तो इसे मैंने पाँच घंटे ही सिर्फ भिगोया था, तो ये बिल्कुल पाँच घंटे में आसानी से फूल जाता है, कोई दिक्कत नहीं। एक एक दाना यहाँ आप देख सकते हैं अच्छे से फूला फूला सा नज़र आ रहा है और हाथों में भी प्रेस करते हुए आप चेक कर सकते हैं कि कितना परफेक्ट ये फूल चुका है। अब आगे बढ़ते हैं, गैस की तरफ चलते हैं। यहाँ मैंने एक बड़ा सा पतीला लिया है जिसका जो तला है एकदम मोटा है और जो पानी है ये करीबन चार लीटर है। एक किलो साबूदाना के मेज़रमेंट से ये पानी हमें लेना है। तो बस पानी को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम थोड़ा हाई कर लिया है और इसे ढक दिया है। तो ये पानी गर्म होता रहेगा तब तक हम साबूदाने की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं पाँच घंटे में भी अच्छा खासा ये साबूदाना फूल जाता है। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त है तो आप ओवरनाइट भी इसे भिगा कर यूज़ कर सकते हैं। तो साबूदाना एकदम रेडी हो चुका है। अब दूसरी तरफ जैसे कि पानी हमने गर्म होने के लिए रखा है, ये भी अच्छा खासा गर्म हो चुका है। अब इस समय हम कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डालना है नमक। तो सेंधा नमक यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये पापड मैं उपवास के लिए बना रही हूँ, तो दो चम्मच यहाँ नमक पड़ चुका है। इसी के साथ दरदरी सी कूटी हुई मिर्च यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ, आप लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। एक किलो साबूदाना के हिसाब से यहाँ डेढ़ चम्मच मिर्च पड़ चुकी है। इसी के साथ जीरा भी हम डेढ़ चम्मच डालेंगे। और फ्रेंड्स, जैसे कि ये सारे मसाले इसमें पड़ चुके हैं तो बस इसे उबाल आना ज़रूरी है ताकि जो मसालों का फ्लेवर है, नमक है, ये अच्छे से इसमें घुल जाए और स्वाद बढ़िया मिले। तो जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो चुका है और उबाल आना स्टार्ट हो जाता है तब इसमें पड़ चुका है साबूदाना। इस पापड में हम बिल्कुल भिगोया हुआ साबूदाना यूज़ कर रहे हैं, यानी कि अच्छा सॉफ्ट हुआ साबूदाना है ये, जिसके कारण यहाँ हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। कुछ ही मिनटों में अच्छे से ये फूल जाता है, ट्रांसपेरेंट बन जाता है। बस बीच बीच में इसे चलाते रहिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि पानी जो है ये कम होता नज़र आएगा और साबूदाना ये फूलता नज़र आएगा।
तो बस इसे ढक देते हैं और बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे। तो कुछ ही देर में आप देख सकते हैं साबूदाना अच्छे से फूल चुका है, जो दाना दाना है ये बहुत अच्छा खासा मोटा नज़र आ रहा है और ट्रांसपेरेंसी इसमें कुछ नज़र आ रही है। तो ये कुछ साइन है कि आप समझ सके कि साबूदाना अच्छे से कुक हुआ है या नहीं। तो बस एक बार अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे फिर से एक बार ढक देंगे। तो जैसे ये पूरा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, कंसिस्टेंसी अच्छी खासी गाढ़ी आ जाएगी, तब हम इसका यूज़ करेंगे। तो फिर से एक बार आप देख सकते हैं उबाल तो पूरा आ चुका है और ये बढ़िया सा फूल कर आप देख सकते हैं पतीले की जो साइज़ है उसे समझ में आ जाता है कि साबूदाना कितना फूल चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा भी हो चुका है। तो मैंने गैस बंद कर दिया है, इसे नीचे उतार लिया है। थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसके बनाएंगे पापड़। और पापड़ बनाने का तरीका यानी कि बिल्कुल बिबडे पापड़ जैसा ये पापड़ बनाया जाता है। तो यहाँ एक बड़ी सी थाली ली है जिस पर कॉटन का कपड़ा डाल दिया गया है। कपड़ा बहुत अच्छे से गीला किया जा चुका है, उस पर पानी डालकर पूरा बैटर डाल दिया है और हाथों से ये थपथपाते हुए पापड़ बनाया जाता है। तो बहुत ही आसान तरीका है, आप भी बिल्कुल ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह से ये पापड़ बनाए जाते हैं। लेकिन अगर आपको ये तरीका नहीं समझ में आ रहा तो आप डायरेक्टली भी चम्मच की मदद से ये पापड़ बना सकते हैं। तो ये भी मैं आगे बता रही हूँ। तो उससे पहले आप देख सकते हैं मैंने ये बिबडे पापड़ की तरह बनाए हुए पापड़ कितने परफेक्ट बन चुके हैं। अब चम्मच की मदद से अगर आपको बनाने हैं तो कॉटन के कपड़े पे डायरेक्टली हमें ये बैटर डालना है। दो चम्मच बैटर मैंने डाला है और इसे अच्छे से हल्का हल्का हाथों से घुमाते हुए पापड़ बना लिया है। जो तरीका आपको आसान लगे उस तरीके को आप आजमाएँ और ये पापड़ बना लें। तो है ना, बहुत ही बनाने में भी आसान ये पापड़, जितना बनाने में है उतना ही खाने में आसान और टेस्टी ये पापड़ होता है। और इसी के साथ ढेर सारी बहुत सारे पापड़, कुरडई, चकली, कुरकुरे की रेसिपीज़ मैंने अपलोड कर दी है फ्रेंड्स, ज़रूर आप चैनल पर जाके देखें और इसी तरह के परफेक्ट पापड़ घर बनाएं। तो जैसे ही पाँच से छः घंटे हो चुके हैं, ऊपर का लेयर है ये सूख जाता है, तब इसे हम पलट देंगे। और पूरा पलटने के बाद जैसे आप देख सकते हैं ये पूरा सूख जाता है, तब हम इसे निकालेंगे। तो निकालने का तरीका भी बिबडी पापड़ जैसा ही है, यानी कि पानी डालकर हम निकालते हैं। तो ये हमारी महाराष्ट्रियन रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो बस ये पापड़ टोटल सात घंटे हो चुके हैं बनाने के बाद इसे हमें निकालना है। तो ये अच्छे खासे गीले हो चुके हैं नीचे से। अब निकालने का तरीका भी बिबडी पापड़ जैसा ही है। तो कपड़ा अच्छे से गीला हो चुका है और आसानी से ये पापड़ निकल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। और इस तरह से गीला पापड़ आप ज़रूर खाएं, क्योंकि ये पापड़ इतना टेस्टी होता है कि आप ये पापड़ खाते ही हमेशा ही बनाते रहोगे।
तो इसी तरह से सारे पापड़ मैंने निकाल दिए हैं। बस धूप में अच्छे से इसे सुखाएंगे दो दिन तक और पूरे कड़क सूखने के बाद इसे हमें साल भर के लिए स्टोर करना है। जब भी उपवास आएगा तब आप इसे फ्राई करके खाएं या अगर ऑयली खाना पसंद नहीं करते हैं तो भून कर भी ये पापड़ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो है ना बहुत ही बढ़िया सा ये पापड़, आप सूखने के बाद देख सकते हैं एकदम परफेक्ट। तो इस परफेक्ट पापड़ के लिए पहले वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स, शेयर कीजिए और कमेंट्स में आप ज़रूर बताएं कि आपको ये पापड़ कैसा लगा। अब इतनी तारीफ़ें मैंने पापड़ की की है तो एक बार भून कर भी आपको बता दूं तो गैस पर मैंने इस तरह की ये जाली रख दी है और पापड़ देख सकते हैं कितना बढ़िया से फूल चुका है और बस आसानी से ये पापड़ भुना जा सकता है। तो इसी तरह से सारे पापड़ यानी कि जितने हमें खाने हैं फ़िलहाल उतने पापड़ मैंने भून लिए हैं और बिल्कुल ऑयल डालकर सेंगदाने के साथ ये पापड़ खाया जाता है। तो कैसी लगी आपको फ्रेंड्स ये रेसिपी, है ना बहुत ही अच्छी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में आप आपकी राय ज़रूर दें कि आपको ये पापड़ की रेसिपी कैसी लगी। और इसी तरह की परफेक्ट पापड़ रेसिपीज़ अगर आपको चाहिए तो RR cooking Hindi चैनल को ज़रूर जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें। तो चलो मिलते हैं हमारे अगले रेसिपी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।